दोस्तों, आपने बहुत बार देखा होगा कि जो बाबा होते हैं या फिर जो साधु संत होते हैं या फिर लाइव एग्जांपल मैं आपको premanand maharaj का देता हूं कि ये लोग बहुत बड़े-बड़े और महंगी गाड़ियों में घूमने जाते हैं या फिर अपने घर से अपने आश्रम तक। बहुत बार ये लोग अपने इसी महंगी गाड़ी का प्रयोग करते हैं और साथ ही साथ अपने निजी कामों के लिए भी इनके पास बहुत सारे महंगे महंगी चीज़ें होती हैं जिससे ये लोग ट्रैवल करते हैं। तो बहुत सारे लोगों के दिमाग में ये आता होगा कि यार ये सारी चीज़ें इनके पास कैसे आती हैं, क्योंकि ये लोग कोई जॉब तो करते नहीं है या फिर कोई इनका बिजनेस नहीं है, या फिर जितने भी ये लोग प्रवचन करते हैं तो इनमें से ये लोग ये दावा करते हैं कि ये लोगों से पैसे नहीं लेते, तो ये सारे गिफ्ट्स, इतने महंगे महंगे गिफ्ट्स इनके पास कहाँ से आते हैं। तो चलिए इसी बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि जो भी बड़े-बड़े संत होते हैं, चाहे वो bageshwar dham हो, चाहे premanand maharaj हो, या फिर जो भी बड़े प्रसिद्ध, अ, बाबा या फिर महाराज हैं, उनके पास ये सारी गाड़ियां कहाँ से आती हैं और कैसे आते हैं और क्या इन पे टैक्स जाता है और कैसे ये लोग इन सबको मैनेज करते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो में। तो दोस्तों, आपने बहुत बार देखा होगा premanand maharaj गाड़ी में बैठ के जाते हैं और गाड़ी से ही लोगों को दर्शन देते हैं। ये तब का है जब वो कहीं, अ, भ्रमण के लिए जाते हैं या फिर किसी नॉर्मल काम के लिए अपने आश्रम से बाहर जाते हैं, तब उन्हें इस गाड़ी का प्रयोग करना पड़ता है ताकि समय कम लगे और लोगों की भीड़ से बच सके। तो premanand maharaj के जो गाड़ियों का कलेक्शन है उसमें सबसे पहला नंबर आता है ऑडी का, इसके बाद है टोयोटा का और बाकी छोटी गाड़ियां बहुत सारी हैं। तो जो ऑडी है उसका कॉस्ट अराउंड 70 लाख के आसपास है और जो टोयोटा इनको, अ, इनके पास है वो उसका टोटल कीमत है 40 से 50 लाख रुपए। अब बात हम ये करते हैं कि ये इनके पास आते कहाँ से हैं। तो देखिए, बहुत बार ऐसे होते हैं कि कुछ लोग इनसे बहुत ज़्यादा मोटिवेट होते हैं और कुछ लोगों को इनके प्रवचन या फिर इनके दिए आदेशों के हिसाब से उनका अच्छा सक्सेस होता है और वो बाबा को गिफ्ट देते हैं ताकि उनकी सुख सुविधा बढ़ सके और वो अपने जीवन को भी सरल बना सके। और अगर मैं बात करूं बाबा के बारे में, premanand maharaj के बारे में, तो इनके पास ऑडी है, टोयोटा है और इसके अलावा जो भी आप गाड़ियां देखते हैं वो सारे इन्हें इवेंट्स के दौरान मिलते हैं या फिर जहां पर ये लोग सत्संग करने जाते हैं वहां के लोग इन्हें प्रोवाइड करवाते हैं। फिलहाल अगर आपने देखा होगा बागेश्वर महाराज के बारे में भी, तो उनके पास भी बहुत सारी गाड़ियां हैं और इवेंट्स के दौरान आपके उनके पास नई नई गाड़ियां देखने को मिलती होंगी। तो ये सारे उनको इवेंट्स में मिलते हैं जहां पर वो भजन करने जाते हैं या फिर प्रवचन देने जाते हैं, तो वहां पर वो सारे लोग उन्हें प्रोवाइड करवाते हैं। सेम premanand maharaj के साथ है, जब भी कहीं बाहर जाते हैं तो इन्हें बाहर के लोग ही गाड़ियां प्रोवाइड करवाते हैं। तो ये सारी चीज़ें कि यहाँ से बाबाओं के पास गाड़ी आती हैं या फिर महंगे महंगे गिफ्ट्स आते हैं, ये कोई बिजनेस नहीं करते या फिर इनके पास कोई भी काला पैसा नहीं है जिससे ये सारी चीज़ें खरीदते हैं। ये सारे भक्त द्वारा इन्हें दे जाते हैं और ये भक्तों की, अ, जो श्रद्धा होती है उनसे इन्हें कबूल कर लेते हैं। तो ये सारी चीज़ें थी। बहुत सारे लोगों को लगता था कि इनके पास ये सारे गिफ्ट्स कहाँ से आते हैं महंगे महंगे, तो मैंने आपको बताया और I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो अगर वीडियो अच्छा लगा है तो मेरे चैनल पर जाके सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों में जाके शेयर करें। तब तक के लिए धन्यवाद।